प्रिय मित्रों, आप सबों को प्रभु यीशु क्रिस्ट के नाम से प्रेम भरा नमस्कार। Satya Vachan के आज के कार्यक्रम में आपका फिर से स्वागत है। Satya Vachan में हम परमेश्वर के वचन का क्रमबद्ध अध्ययन कर रहे हैं। पौलुस जो कलीसिया को सताता था एक समय, उसका इस संसार के सृष्टिकर्ता परमेश्वर अर्थात यीशु के साथ साक्षात्कार हुआ, मुलाकात हुई और तब बहुत से लोगों के लिए वो आशीष का कारण बन गया। दोस्तों, प्रभु यीशु मसीह से मुलाकात हमारे जीवन के लिए एक ऐसा महत्वपूर्ण पल हो सकता है। पौलुस का हृदय हर परिस्थिति में जगत के मुक्तिदाता को लोगों तक पहुंचाने का था, क्योंकि वह जानता था कि परमेश्वर कितना महान है कि उसके समान पापी को नरक में जिसे होना चाहिए था, लेकिन परमेश्वर ने यीशु के उद्धार कार्य के द्वारा उसे विश्वास के द्वारा धर्मी ठहराकर जीते जी स्वर्ग का दर्शन कराया। कितनी अद्भुत बात है दोस्तों। और वो हर एक उत्तम कार्य को जो सुसमाचार के लिए है पूरा करना चाहता था। उसने हम सब के सन्मुख एक उदाहरण प्रस्तुत किया कि हम भी जगत के लोगों के लिए आशीष का कारण बने। दोस्तों, आज के अध्ययन में हम देखेंगे कि पौलुस कितना ललायित है कि यरूशलेम की कलीसिया के साथ संगति करे और रोम की कलीसिया को कठिन यात्रा के लिए प्रार्थना करने के लिए वो निवेदन करता है कि वे उसके लिए प्रार्थना करते रहें। दोस्तों, उसका जीवन हम विश्वासियों के लिए एक नमूना है, एक उदाहरण है। आपसे निवेदन है कि आप हमारे साथ बने रहें, इस अध्ययन को ध्यान से सुनें और इस अध्ययन के अनुसार जो कुछ भी परमेश्वर का वचन आपको सिखाता है उसको पूरा करने में तत्पर रहें। आइए हम आगे बढ़ें।
मित्रों, आइए आज हम अपने अध्ययन में आगे बढ़ते हुए रोमियों के पत्री पंद्रह अध्याय उसके पच्चीस और छब्बीस पद को पढ़ें। यहाँ पर इस प्रकार से लिखा हुआ है, परंतु अभी तो मैं पवित्र लोगों की सेवा करने के लिए यरूशलेम को जाता हूँ, क्योंकि मकिदुनिया और अखया के लोगों को यह अच्छा लगा कि यरूशलेम के पवित्र लोगों में निर्धनों के लिए कुछ चंदा करें। वह यरूशलेम जाना चाहता था कि वहां के गरीब पवित्र जनों के लिए दान ले जाए और अपने हाथों से उन्हें दे। क्यों? क्योंकि उसने अपने ही हाथों से यरूशलेम की कलीसिया को उजाड़ा था। उसने यरूशलेम के विश्वासियों को सताने में अगुवाई की थी। अतः इस महान प्रचारक के मन में यह था कि उनके लिए दान ले जाकर क्षतिपूर्ति करे। कुछ चंदा, यहाँ चंदा का जो मूल यूनानी शब्द है उसका वास्तविक अर्थ है सहभागिता।
यह शब्द विश्वासियों द्वारा कुछ भी आपस में बांटने के लिए काम में लिया जाता था। इसमें सब कुछ था, मसीह वचन, प्रार्थना, भोज तथा भौतिक दान। विश्वासियों की सहभागिता परमेश्वर के साथ थी, मसीह यीशु के साथ थी और एक दूसरे के साथ दान देने में थी। सहभागिता का अर्थ पीठ थपथपाना नहीं। खाने के लिए तो लोग प्रायः सहभागिता करते हैं, परंतु विश्वासी के लिए सहभागिता का अर्थ है मसीह की बातों की परस्पर चर्चा करना। यहाँ पौलुस यरूशलेम जाने का विचार प्रकट कर रहा है, जहाँ वह कभी कलीसिया को सताता था। अब वह उनके साथ सहभागिता करना चाहता था, उनके लिए दान ले जाना चाहता था। प्रेरितों के काम में इसका ऐतिहासिक लेखा है। पौलुस ने उनसे कहा, प्रेरितों के काम 24 अध्याय के 17 पद में लिखा है, बहुत वर्षों के बाद मैं अपने लोगों को दान पहुंचाने और भेंट चढ़ाने आया था। पौलुस के लिए यह चंदा बहुत महत्वपूर्ण था। पौलुस इसकी चर्चा दूसरे कुरिन्थियों के पत्र अध्याय 8 और 9 में करता है। पौलुस रोम के विश्वासियों को लिख रहा है कि स्पेन के मार्ग पर वह उनसे मिलेगा, परंतु इस समय वह यरूशलेम के विश्वासियों के साथ सहभागिता करने और उन्हें भेंट चढ़ाने जा रहा है। रोमियों के पत्र 15 अध्याय उसके 27 पद में आगे हम पढ़ते हैं, उन्हें अच्छा तो लगा, परंतु वे उनके कर्जदार भी हैं, क्योंकि यदि अन्य जातीय उनकी आत्मिक बातों में भागी हुए तो उन्हें भी उचित है कि शारीरिक बातों में उनकी सेवा करें। मित्रों, पौलुस स्पष्ट कहता है कि यह चंदा भाइयों ने भेंट दिया था, जैसा कि कुरिन्थ की कलीसिया को उसने कहा था, हर एक जन जैसा मन में ठाने वैसा ही दान करे, न कुड़ कुड़ के और न दबाव से, क्योंकि परमेश्वर हर्ष से देने वाले से प्रेम रखता है। पौलुस के पास यह भेंट थी। पौलुस स्पष्ट करता है कि यह दान भेंट ही नहीं, वे परमेश्वर को प्रसन्न करने के लिए अन्य किसी रीति से नहीं दे सकते। एक नैतिक आधार और ऋण था जो उन्हें चुकाना था। अन्य जातियों ने इसराइल से सुसमाचार प्राप्त किया था। हमारे प्रभु यीशु मसीह ने कहा था, यूहन्ना रचित सुसमाचार 4 अध्याय उसके 22 पद में, तुम जिसे नहीं जानते उसकी आराधना करते हो, हम जिसे जानते हैं उसकी आराधना करते हैं, क्योंकि उद्धार यहूदियों में से है। मित्रों, आपको स्मरण होगा कि सुसमाचार का आरंभ यरूशलेम के आभारी थे। अति संभव है कि यरूशलेम के विश्वासी सताव के कारण कठिनाइयों और अख्या के विश्वासियों के लिए उत्तम अवसर था कि वे दान द्वारा आत्मिक ऋण चुकाएं। यह अन्य देशों की सेवा का विपरीत रूप है। मूल कलीसिया सुसमाचार प्रचार करने वाली कलीसियाओं द्वारा सहायता प्राप्त कर रही थी।
रोमियो की पत्री पंद्रह अध्याय के अट्ठाईस पद में लिखा है, इसलिए मैं यह काम पूरा करके और उनको यह चंदा सौंप कर तुम्हारे पास होता हुआ स्पेन को जाऊंगा। आप समझ रहे हैं ना कि यह दान महान प्रेरित पौलुस के मन का बोझ, पौलुस के उत्साह पर ध्यान दीजिए कि वह उसे स्वयं यरूशलेम ले जा रहा था। इस यात्रा के कारण ही वह बैरियों के हाथ में पड़ गया था और अंततः बंदी बनाया गया। मैं अपने उन भाइयों से सहमत नहीं जो कहते हैं कि इस काम में पौलुस परमेश्वर की इच्छा में था, जैसा कि हम प्रेरितों के काम की पुस्तक में देख चुके हैं। उनको यह चंदा सौंप कर संभवतः इसका अर्थ क्या हुआ कि पौलुस चाहता था कि यरूशलेम की कलीसिया अपनी सेवा के फल देखें। मेरा अपना मानना यह है कि यदि आप किसी काम के लिए दान देते हैं तो आपको जानने का अधिकार है कि वह किस काम में लिया जा रहा है। आज मसीही दान का क्षेत्र अत्यधिक जोखिम भरा है। मेरी अपनी राय में विश्वासी भाइयों, आपको दो बातें जाने बिना किसी काम में दान नहीं देना चाहिए। पहला, वह किस काम में आ रहा है। दूसरा, क्या वह परमेश्वर के वचन की सेवा में काम आ रहा है, मन और जीवन को प्रभावित करने के लिए। रोमियो के पत्री पंद्रह अध्याय के उनतीस पद में लिखा है, और मैं जानता हूं कि जब मैं तुम्हारे पास आऊंगा तो मसीह की पूरी आशीष के साथ आऊंगा। यह रोम की सफल यात्रा पर पौलुस के स्वीकृति की मुहर है। वह परमेश्वर की इच्छा में और अपनी प्रेरिताई की परिपूर्णता में वहां गया था। परमेश्वर ने उसे इस यात्रा में दिव्य अंतर्दृष्टि प्रदान की। पौलुस न तो यरूशलेम जाने में और न ही रोम जाने में परमेश्वर की इच्छा के प्रतिकूल था। उसकी यात्रा सुखद प्रतीत नहीं होती है, परंतु परमेश्वर ऐसा ही चाहता था। परमेश्वर की संतान के लिए परेशानियां और अंधकार एवं शंका के समय में यह कहना अति आसान होता है, मैं निश्चय ही परमेश्वर की इच्छा में नहीं हूं। मेरे मित्रों, केवल इसलिए कि आप परेशानियों और चिंताओं से घिरे हुए हैं, आप सोचें कि आप परमेश्वर की इच्छा में नहीं हैं, सही नहीं है। सच तो यह है कि आप निश्चय ही परमेश्वर की इच्छा में हैं। यदि आप शांति से और कष्ट रहित जीवन जी रहे हैं तो अति संभावना है कि आप परमेश्वर की इच्छा में नहीं हैं। रोमियो की पत्री पंद्रह अध्याय के तीस पद में लिखा हुआ है, हे भाइयों, हमारे प्रभु यीशु मसीह के और पवित्र आत्मा के प्रेम का स्मरण दिलाकर मैं तुमसे विनती करता हूं कि मेरे लिए परमेश्वर से प्रार्थना करने में मेरे साथ मिलकर लवलीन रहो।
मैं इस क्षेत्र में बहुत समय से विचार कर रहा हूँ। इसका एक कारण है कि यह व्यक्तिगत क्षेत्र है और पौलुस अपना दिल खोल कर रख देता है। दूसरा कारण है, हम देख रहे हैं कि प्रथम शताब्दी में मसीही विश्वास कैसा था। हम मसीही विश्वास का व्यवहारात्मक रूप देख रहे हैं। रोमियो की पत्री के प्रथम भाग में पौलुस ने हमें कुछ सिद्धांत सिखाए और अब वह उन्हें व्यवहार में लाता है। हम बाइबल में पौलुस का यह अत्यधिक पावन, सत्यनिष्ठ और गंभीर निवेदन पाते हैं। वह कहता है, हे भाइयों, मैं यीशु मसीह का जो हमारा प्रभु है और पवित्र आत्मा के प्रेम का स्मरण दिलाकर तुमसे विनती करता हूँ कि मेरे लिए परमेश्वर से प्रार्थना करने में मेरे साथ मिलकर लवलीन रहो। पौलुस जान गया था कि उसे जान का खतरा है और उसकी सेवा संकटकालीन स्थिति में है। वह चारों ओर शत्रुओं से घिरा हुआ था। पौलुस के भय का कारण था, जैसा कि आगामी घटनाओं ने सिद्ध किया। वह प्रार्थना करने का निवेदन करता है, परंतु एक बड़ी अद्भुत रीति सुझाता है प्रभु यीशु मसीह के नाम में। पौलुस जानता था कि उस पर आने वाली भलाई या बुराई सब यीशु मसीह को पार करके ही उसके ऊपर आएंगी। उसने रोम के विश्वासियों से निवेदन किया कि वे उसके लिए प्रार्थना करें। वह कहता है कि वे सब मसीह यीशु के नाम में उसके लिए प्रार्थना करें। वही हमारा महान मध्यस्थ है। उसके नाम में मेरे लिए परमेश्वर से प्रार्थना करो। पवित्र आत्मा के फल से उसका तात्पर्य है, प्रेम पवित्र आत्मा का फल है जो सब विश्वासियों को एक करता है। और मेरे मित्रों, हमें एक दूसरे के लिए प्रार्थना करना है। मेरे साथ लवलीन रहो। लवलीन का जो यूनानी शब्द है उसका मूल अर्थ है भीषण। पौलुस के कहने का अर्थ है तीव्र मानसिक व्यथा के साथ मेरे लिए प्रार्थना करो। मेरे लिए। वह अपनी सुरक्षा के लिए प्रार्थना का निवेदन करता है कि वह मसीह यीशु के सुसमाचार की आशीष पर परिपूर्णता में वहां पहुंचे। मेरे मित्रों, हमें प्रार्थना करने में कैसे लवलीन रहना है, न कि रटी रटाई प्रार्थना या निवेदनों की सूची को शीघ्रता से दोहरा देना। प्रेरित पौलुस की प्रार्थना में महान मनोव्यथा होती थी। आत्मा को कष्ट होता था। वह परमेश्वर को झकझोर देता था। आज ऐसी प्रार्थना की घोर आवश्यकता है। हमें ऐसे मनुष्यों की आवश्यकता है जो हमारे लिए कैसे प्रार्थना करना है जानते हों। हम रोमियो के पत्र पंद्रह अध्याय के इकतीस पद में आगे पढ़ते हैं कि मैं यहूदिया के अविश्वासियों से बचा रहूं और मेरी वह सेवा जो यरूशलेम के लिए है पवित्र लोगों को भाए।
दूसरे शब्दों में यह पौलुस की प्रार्थना निवेदन है जो दो गुना है। उसका जीवन संकट में था। यहूदा के अविश्वासी धर्मगुरु उसकी घात में थे। वह उनके हाथों में पड़ने से बचना चाहता था। दूसरा, यरूशलेम की कलीसिया अन्य जातियों के दान को स्वीकार करने से पीछे हटेगी। वह चाहता था कि वे उस भेंट को स्वीकार करें। मेरे मित्रों, उसकी दोनों प्रार्थनाएँ सुनी गईं। अब कोई कहे, यह तो ठीक है, परंतु अंत में बंदी बनाया गया। जी हाँ, परंतु वह तुरंत रोमी सैनिकों द्वारा निकाल लिया गया था और राजाओं के समक्ष उपस्थित हुआ और अंत में रोमी सम्राट कैसर के सामने प्रकट हुआ। यह पौलुस के लिए परमेश्वर की इच्छा की पूर्ति थी। रोमियो की पत्री पंद्रह अध्याय के बत्तीस पद में हम पढ़ते हैं, और मैं परमेश्वर की इच्छा से तुम्हारे पास आनंद के साथ आकर तुम्हारे साथ विश्राम पाऊँ। यह पौलुस के प्रार्थना निवेदन के परिणाम की आशा है। प्रार्थनाएँ सुनी गई, उसका जीवन बचाया गया। यरूशलेम की कलीसिया ने भेंट स्वीकार की और वह आनंदपूर्वक रोम पहुँचा। चाहे उसने कैसरिया के बंदीगृह में दो वर्ष बिताए, उसका जहाज टूटा और रोम में भी वह बेड़ियों में था। वह पवित्र आत्मा के आनंद में रोम पहुँचा। काश हम सबके जीवन में यह आनंद हो। क्या पौलुस को रोम में विश्राम और आनंद प्राप्त हुआ था? इसका उत्तर विवादात्मक है। निश्चय ही उसे यह सब वरन इससे भी अधिक प्राप्त हुआ, परंतु रोम और स्पेन के पार प्रभु की उपस्थिति में उसने अपने जीवन के अंत में अपने आत्मिक पुत्र तीमुथियुस को लिखा। दूसरा तीमुथियुस की पत्री चार अध्याय उसके छह से आठ पद में, क्योंकि अब मैं अर्घ की नाई उंडेला जाता हूँ और मेरे कूच का समय आ पहुँचा है। मैं अच्छी कुश्ती लड़ चुका हूँ, मैंने अपनी दौड़ पूरी कर ली है, मैंने विश्वास की रखवाली की है। भविष्य में मेरे लिए धर्म का वह मुकुट रखा हुआ है जिसे प्रभु जो धर्मी और न्यायी है मुझे उस दिन देगा, और मुझे ही नहीं वरन उन सबको भी जो उसके प्रकट होने को प्रिय जानते हैं। अध्याय का अंत पौलुस के आशीर्वाद से होता है। रोमियो की पत्री पंद्रह अध्याय के तैंतीस पद में लिखा है, शांति का परमेश्वर तुम सब के साथ रहे, आमीन। शांति का परमेश्वर, इससे प्रकट होता है कि बंदी गृह में, बेड़ियों में, आंधी में, जहाज टूटने में, हर जगह पौलुस को शांति प्राप्त थी। मेरी प्रार्थना यह है कि आप और मैं भी यह शांति पाएँ।
मित्रों, इसी के साथ अध्याय पंद्रह समाप्त होता है और अब हम अध्याय सोलह से अपने अध्ययन को बनाए रखेंगे, जिसका विषय है फीबे का सौंपा जाना, रोम के विश्वासियों को आशीर्वाद, अन्य विश्वासियों के साथ व्यवहार, पौलुस के संगी विश्वासी अभिवादन भेजते हैं, आशीर्वाद। मित्रों, रोमियो की पत्री के इस अंतिम अध्याय में पहली शताब्दी में रोमी साम्राज्य में सुसमाचार का विस्तार होता है। यह जानकर मेरा मन आनंद से भर जाता है कि विजातीय रोमी साम्राज्य में अनेक विश्वासी थे, मसीह के गवाह थे, जो उन नगरों के मार्गों पर प्रभु के आनंद को मन में बसाए आवागमन करते थे। मैं इस अध्याय को रोमियो की पत्री के सर्वाधिक प्रकाशन पूर्ण अध्यायों में से एक मानता हूँ। अब पौलुस सिद्धांतों के शिखर को त्याग रोम की सड़कों पर आ गया है। यहाँ हम विश्वास की व्यवहारिकता देखते हैं। पौलुस ने जिन महान शिक्षाओं का प्रबोधन किया, वे अंतरिक्ष में छोड़ी गई मिसाइलें नहीं हैं। वे वाहन हैं जो वास्तव में रोमी सड़कों पर क्रियाशील थे। सुसमाचार जीवन एवं यथार्थता में प्रासंगिक किया गया था। रोमियो की पत्री के किसी भी अध्ययन में यह अध्याय संयोजित होना आवश्यक है, इसे अनदेखा न किया जाए। विलियम आर न्यूवेल कहते हैं, अध्याय सोलह अनेकों द्वारा स्वयं की हानि के निमित्त अनदेखा किया जाता है। मित्रों, इस अध्याय में पैंतीस व्यक्तियों का नाम आया है। वे सब या तो रोम के विश्वासी थे या पौलुस के सहचर थे। उसने यह पत्र संभवतः कुरिन्थ नगर से लिखा था। इस पत्र में पारस्परिक प्रेम और मृत्यु अनुराग व्यक्त है, जो रोमी दर्शन शास्त्र के विरुद्ध है। उनके व्यवहार से सुसंगत नहीं है या आज की कुछ कलीसियाओं से भी सुसंगत नहीं है। रोम के विश्वासी भिन्न थे। इसमें कोई अचरज की बात नहीं कि रोम इन विश्वासियों को देखकर आश्चर्य से कहता था, ये विश्वासी एक दूसरे से कैसा प्रेम रखते हैं। तो आइए अब हम आगे देखते हैं फीबे का सौंपा जाना। इस अध्याय के आरंभ ही में फीबे की सराहना की गई है। वही थी जो इस पत्र को रोम लाई थी। रोमियो के पत्र सोलह अध्याय उसके एक और दो पद में इस प्रकार से लिखा हुआ है, मैं तुमसे फीबे के लिए जो हमारी बहन और किंख्रिया की कलीसिया की सेविका है विनती करता हूँ कि तुम जैसा कि पवित्र लोगों को चाहिए उसे प्रभु में ग्रहण करो और जिस किसी बात में उसको तुम्हारी आवश्यकता हो उसकी सहायता करो, क्योंकि वह भी बहुतों की वरन मेरी भी उपकार करने वाली रही है।
मेरे मित्रों, विश्वास के नायकों की सूची में फीबे पहले विश्वासी है। वह विजातीय महिला थी, जैसा कि उसके नाम से विदित है। जैसा कि मैं पहले कह चुका हूँ, रोम की कलीसिया में अनेक अन्य जातीय विश्वासी थे। उसे यूनानी चंद्र देवी अर्तिमिस या डायना के नाम पर नामकरण किया गया था। उसका भाई अपोलोस सूर्यदेव था। प्रायः विश्वासी बपतिस्मा पाने पर अपना नाम बदल लेते थे, परंतु फीबे ने किसी कारणवश अपना नाम नहीं बदला था। फीबे रोम की कलीसिया के लिए यह पत्र लेकर आई थी। प्रकट है कि वह रोम की कलीसिया में एक विशिष्ट स्थान रखती थी। दूसरे शब्दों में वह एक योग्य महिला थी। उसे किंख्या की कलीसिया की सेविका कहा गया है। मैं प्राचीन कुरिन्थ नगर के खंडहरों पर खड़ा था, तब मैंने दूर नीचे की ओर किंख्या देखा, क्योंकि वह किंख्या कहीं अधिक निकट प्रतीत हो रहा था। अतः कुरिन्थ में रहते हुए पौलुस ने यह पत्र लिखा और फीबे जो धन धान्य से पूर्ण थी या व्यापार करती थी, उस पत्र को लेकर रोम आई। उसे कलीसिया की सेविका कहा गया है। इससे स्पष्ट होता है कि आरंभिक कलीसिया में स्त्रियाँ माननीय स्थान रखती थीं। यह मेरा विचार है कि हम कलीसिया में महिला पास्टर नहीं रखते हैं। यह धर्मशास्त्र में वर्जित है। उन्हें सेविका तो बनाया जा सकता है और कलीसिया की समिति में बराबर का स्थान दिया जा सकता है। कलीसिया की महिलाओं को अंतर्दृष्टि और बुद्धि की आवश्यकता है। परमेश्वर ने स्त्री को पुरुष से अधिक सुकोमल बनाया है, जैसे घड़ी वाहन से अधिक उत्कृष्ट है। उसमें सोचने की वह क्षमता है जो पुरुष में नहीं होती है। उदाहरण स्वरूप, वह एक पूर्ण परदेशी स्त्री को देखकर पाँच मिनट में उसके परिधान और व्यवहार से उसके बारे में बहुत कुछ भांप लेती है। हम पुरुष ऐसी स्थिति में मूर्ख बन जाते हैं। हम केवल यही देख पाते हैं कि वह सुंदर है या नहीं। अतः कलीसिया को स्त्रियों की अंतर्दृष्टि की आवश्यकता है। पौलुस ने डाक विभाग की अपेक्षा फीबे को वह पत्र देना अधिक उचित समझा था, क्योंकि रोम की डाक सेवा अत्यधिक विलंब करती थी। पौलुस यरूशलेम जाता है और फीबे पत्र के साथ रोम जाती है। मैं तुमसे फीबे के लिए जो हमारी बहन है विनती करता हूँ। पौलुस उसे रोम के विश्वासियों को सौंपता है। यह अंतिम अध्याय में व्यक्त प्रथम महिला है। मेरे मित्रों, क्या आज हम अपनी कलीसियाओं में इस प्रकार की बहनों की सेवा लेते हैं? क्या हमारे कलीसियाओं में आज इस प्रकार की बहनें हैं जो सेवा देती हैं? आज हमारी बहनों को भी इस पर विचार करने की आवश्यकता है।
पिछले प्रश्न का उत्तर है बी, सम्मान। पौलुस के लिए सुसमाचार प्रचार करना प्रतिस्पर्धा की नहीं पर सम्मान की बात थी। आज का प्रश्न है, बाइबल में विश्वासियों से पौलुस का अत्यधिक पावन, सत्यनिष्ठ और गंभीर निवेदन किस बात के लिए है? ए, मेरे लिए प्रार्थना करो। बी, चंदा एकत्र करो। सी, एक दूसरे से प्रेम करो। डी, विश्वास में बढ़ो। मित्रों, इस प्रश्न का उत्तर हमें कल सुबह छह बजे से पहले विकल्प ए, बी, सी या डी के साथ अपना नाम, पता, स्थान के साथ nine six five one four three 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 nine seven पर sms या व्हाट्सएप करें। सभी विजेताओं को विशेष पुरस्कार प्रदान किए जाएंगे। धन्यवाद।
क्या आपको यह कार्यक्रम पसंद आया? अभी हमें एक मिस कॉल करें और आप अगले विजेता हो सकते हैं।
प्रिय मित्रों, आज आपने देखा कि पौलुस रोमियो के अंतिम अध्याय में 35 नाम लेता है, 35, परंतु फीबे के नाम से वह इसको आरंभ करता है, क्योंकि फीबे एक प्रभु की भक्त महिला थी। उसने न सिर्फ पौलुस को बल्कि बहुतों की सहायता की थी। जब कोई प्रभु का महान भक्त हमारा नाम लेता है तो हम अपने आप को खुशनसीब समझते हैं। दोस्तों, फीबे के बारे में इससे अधिक कोई जानकारी हमें नहीं मिलती है, लेकिन इसलिए कि उसने परमेश्वर से अनुग्रह पाकर परमेश्वर और उसके सेवकों की सेवा करने में लगी रही या वो काम करते रही, उसका नाम बाइबल में अंकित किया गया है। यदि हम परमेश्वर की और उसके सेवकों की सेवा को सौभाग्य समझते हैं, सुअवसर समझते हैं, तो हम ना सिर्फ सुसमाचार को प्रोत्साहित करते हैं, पर एक दिन हमारा नाम भी स्वर्ग में इसी रीति से लिया जाएगा। दोस्तों, इसलिए पौलुस और उसके मित्रों के समान सुसमाचार के लिए उत्साहित रहें और दोनों से कार्यों से परमेश्वर की सेवा के लिए आप तत्पर रहें। विश्वासियों के लिए संसार में इससे उत्तम कार्य और कोई नहीं है दोस्तों, क्योंकि जितने कार्य हम संसार में करते हैं वे स्वर्ग में याद नहीं किए जाएंगे, परंतु सुसमाचार की सेवा इस पृथ्वी पर और स्वर्ग दोनों में स्मरण की जाएगी। क्या आप इस सुसमाचार की सेवा में अपना योगदान दे रहे हैं? आज आपके लिए एक चुनौती है कि आप किसी भी रीति से लोगों को सुसमाचार के साथ जोड़ सकते हैं। आइए हम आज के वचन के लिए प्रार्थना करें और धन्यवाद दें कि प्रभु ने हमें ये अवसर दिया है कि हम उसके सुसमाचार के सेवक ठहराए जाएं। आइए प्रार्थना करें।
हमारे स्वर्गीय पिता परमेश्वर, प्रभु यीशु के नाम से इस धन्य सेवा के लिए हम आपको धन्यवाद देते हैं। प्रभु, आपने एक अद्भुत जिम्मेदारी हम विश्वासियों को दिया है कि हम सुसमाचार की सेवा करें। वचन कहता है कि तू समय असमय तैयार रहे कि सुसमाचार लोगों को प्रचार करने पाए। पिता परमेश्वर, इस संसार में सबसे उत्तम कार्य आपने हमारे हाथों में सुपुर्द किया है और इसे एक जिम्मेदारी के रूप में दिया है। हमारी सहायता करें, हमारे दर्शकों की सहायता करें कि पिता वे अपने इस जीवन भर आपके वचन के लिए सेवारत हों। आपके जितने भी भक्त हैं वो सेवा में जो हैं उनके प्रति वे सहृदय रखें, उनके लिए वे उस सेवा में सहायता करें ताकि उनकी सेवा प्रभु आपके स्वर्ग राज्य में ग्रहण होने पाए। और जितने हमारे दास, जितने हमारे दर्शक इस सेवा में जुड़े हुए हैं या जुड़ने का विचार कर रहे हैं, उन सबों को प्रभु आप अपने अनुग्रह से संभालें। महिमा और आदर आपको देते हुए पिता विनती यीशु के नाम से मांगते हैं, आमीन। दोस्तों, यदि आपने आज एक निर्णय लिया है कि आप सुसमाचार की सेवा में आगे बढ़ेंगे तो आप हमसे संपर्क करें। हम आपके साथ खड़े हुए हैं ताकि हम आपकी सहायता करें कि आप अपने क्षेत्र में किसी न किसी रीति से इस वचन को लोगों तक पहुंचा सकें। टी डब्ल्यू आर आपके साथ इस काम में सदा खड़े रहेगा। परमेश्वर इस कार्य में आपको उपयोग करे और बहुतायत की आशीष आपके जीवन में प्रदान करे। धन्यवाद।